आज हम लोग 36 गड़ की तिहास के अंतरगत बहुत ही महत्पूर्ण मेंस का एक्जाम होना है एडियो का एक्जाम होगा हास्टर वार्डन आरे जितने भी एक्जाम होगे सब में यह सेशन काम आने वाला है और इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को स्टार्ट करते हैं आज की सेशन को पहला प्रस्ण है की रमायन दिपिका विक्रम विलाजब्रामान सोथ जैसे प्रसिद्ध कृतियों के लिखक कौन थे तो आपको दिख रहोगा बाबुरेवराव कहां के थे रतनपूर के थे यह प्रस्ण आया हुआ है इनकी निवास इस्थान के बारे में पूछा जाता है बेसिकली यह प्रस्ण बनते हैं ऐसे प्रस्ण आगे स्टार्ट करते हैं अगला कोशन है कि निम्न लिखित में से किस ब्रिटिस अधिकारी ने च्थिस गड़की राजस्विवस्तों को दुरुस्त करने है तो तीन वर कि राज बंबा सांसा कोर था बींबा oney request लेंको एक वर मिया भर बन को लिखा है वर फ्रस्ण का उत्तर क्या होगा इस प्रस्ण की उत्तर होगा राजैकुमर जय पैला चीज यह कौन थे वित्ठाल राव दिनकर यह तैसे और सुबेदारी व्योस्था को प्रारम करता कौन थे यह थे व्यंगो जी भोसले अगला प्रस्थन है केप्टन हंटर के बाद किसी चत्यजगर का अधिक्षक बनाए जा तो सबसे पहले चत्यजगर के जितने भी अधिक्षक है न सब को आपको याद करना है संभूता इसका आजर क्या होगा हंटर के बाद बने थे सिस्थ्थ पहले एडमंड को याद रख लेना एडमंड फिर एगेन्यूं है फिर क्राफफर्ट विलिंस सब को याद करना है संभूतार है इस प्रकार से इसको आपको पूरा ध्यान में रखना है और उसके हलावा यह भी ध्यान वो कौन थे याद रखना हरीजन सेवक शंग आप इसको कनेक कर लें दुर्ग से और दुर्ग की पसिद्ध व्यक्ति तो कौन है घंस्याम सिम घंस्याम से गुप्त जी पंडित रविशंकर सुकल बहुत सारी रचनाय है कंसवत उसमें सेक्त और बहुत सारे न सीता परणाय पारवती पढ़नाय अना चत्रिस गड़ दान लेला और यह इनका जन्मर राजिम चम्सूर में हुआ था यति अतनलाल जानते होंगे खुप्चंद बगेल राजनन्द गाओं आगे बड़के नेक्स्ट प्रसन है कि 1906 में स्थापित समित्र मंडल की माध्यम से किसने सुधारों की स्रीगड़िस किया मतलब जो यह समित्र मंडल था नहीं कैसा मंडल था जिसमें जो राष्टी आं दुलन करता था उनको प्रुचाहित कनों उनको प्रेणना देना तो यह जो संगठन था उसका गठन किस ने करा तो यह किया था पंडे सुंदाला सर्माजी ने 1906 में तो पूछा जाएगा कि संभी पूछा जाता है कई बर कई बर इस्थापना करता है अगला प्रसन है प्रसी ऑप्षेन है यह सबसे फिड़बैट था है आठ जिसका अंसर क्या होना ची ऑप्षेन नमर सी नेक्स्ट प्रसन है चैत्तिजगर का प्रथम पहला अंग्रेज अधिक्षक कौन थे पहले बताया मैंने एडमंड थे इन्होंने क्या करी इन्होंने राजधानी परिव उसले सासा के सासान अधिन छेट्रेश गड़ पर ब्रिटिस सर्रक्षण का नियंत्रन कब हुआ तो यह क्यों डेट था ना यह था 1818 सीता बर्डी का युद्ध हुआ था सीता बर्डी का युद्ध हुआ अच्छा एक्च्वल में कारण क्या था पता है आंगलो और मराठा युद्ध हो रहा था यह दूसरा है दूसरा नमौर का था तब जैसे ही मराठे पराजित होगे किन से अंग्रेश से तो भाई जो जो छेतर मराठो का सासन वाला छेतर था उसको सब को किसको हैंड ओपर करना था अंग्रेश जो को यह जो संता वो 1818 था तब 36 गड़ में किन सुन्धादसरमा जी का जन्मस्थलि अभी बताए राजिम चमत्र अगला प्रस्थ ना है कि विख्यात सोना ख जमीदाई की स्थिध्य आपको बताना है कि कहा है स्थिध्या बलौदा बजार तरहलों में बाग भार्वभा तरहशल में विलाईगर में या सहीद वीनराएंड जी, वो इनके पूत्र थें, मतलब इये राम राय के पूत्र थें, तो अगर ये जो छेटर है, सोना खाजो जमीदारी है, वो basically बलाउदा बजार तहसिल के अंतर गता था, जीला थो ठीक है, लेकिन तहसिल भी बलाउदा बजार है, अगला प्रस्न है कि जेल पत्रिका की संचालन किसके दोरह किया गया तो यह पंडित संदलाज सर्मा जब वो उनको जेल ले गया था अगला प्रस्न देखते हैं कि चरजीत रैपूर राजनितिक संमयलन कहा हुआ शरी कभ हुआ था यह असहयोग अंदुलन की समय हुआ नीसम बीस में ब्रिटिस कर सरक्षण ना करे उसी के परिपेक्ष में 36 घड ने एक » 來 चरण में वर्ष 1924 में पंडित रविशंकर्शुकल ने कौन सा पत्रिका निकाला तो यह जो पत्रिका है नो का निकुब्ज है ओप्शन नमबर चेंग नेक्स्ट प्रस्ण के बारे में बात करूँ कब चे भोश्ला राज कुमार बिम्बा जी ने चत्तिस गड़ में प्रत्थम मराठा सासा के रूप में प्रत्यक्ष सासन इस्थापित के था चत्तिस गड़ में ती यह जो संथ है ना 1757 सत्रासो संतावन के आसपस का इस समय था इसमें बिम्बा जी ठीक शत्यस गड़ में आये शत्यस गड़ में शासन किया उनकी तीन पत्निया थी रमा उमा अनन्दी भाई ठीक है और यह सारी चीज़े हैं पूरा इनका सासन काल चला शत्रासो सत्यासी तक फिर उनकी दिहांत होगे मृत्य होगे फिर कहीं न कहीं मराथा शत्यस गड़ में विखरता नजरा रहा था चीमर जी इस समय इनके अगले वंसस होने वाले थे लेकिन इनकी पत्नी आनन्दी भाई के साथ इनका संगर्स हुआ तो यह सारी चीज़े आपको अनन्दी भाई का संगर्स हुआ था तो आपको सारा सिनारियों को एक फैक्ट में ध्यान रखना है सिनॉप्सिस के फार में ध्यान रखना है अगर अच्छा कोश्चन है कोश्चन बनता है अठारा सव पच्पन में चैत्यसगर में जो न्यूक तर डिप्टी कमिशनर थे कि इसका अंसर होगा चाल्स इलियंट अगला प्रसन देखते हैं कभी माखालाल चतुरवेदी को ब्रिटिस आसन ने किस फर्स की रप्तार हुआ था मतब किया गया था उन्यूक तो बोलते जिस प्रकार ये लाइट का कनेक्शन बंद किया गया था न मेरे इस भासन के दवर उसी प्रकार अंग्रेज इस देश से ऐसे ही चले जाएंगे उनका भी कनेक्शन कर जाएगा तो इस कारण इनको गिरपतार कर लिया गया तो यहीं पर उन्होंने जब जेल में जेल पोचे था पुस्प के भी लासा और बहुत सारे इन्होंने रशनाई करी तो वो जो समय थ इनकी जितनी भी प्रसिद्ध रचना है उनको एक बड़ देख लेना है अगला प्रस्ण है गोपाल कृष्ण गोखले का रायपूर में आगमन कब हुआ था अब यह सबसे विवादित प्रस्ण है जब गांधी जी 1915 में भारत वापस हुए तो जैसे यह वापस हुए इनक के बारे में बताया गया कि 36 गड़ो वो इस सब्सक्राइब के पास चात्वा नहीं सकते थे तो यह कुशन विलोपीत हो जाएगा है इनसे पहले आया थे कब आया थे आपको में सेक्शन में इसका आंसर जरूर बताईएगा अगला प्रस्ण देखते हैं कि एलपी खरे की स् मु dragging मंत्री बने तो तब 36गड़ में जो सिक्षक बंत्री थ सिक्षम मंत्र थे वह cav Villayyalor योजना का प्राण बनेगा प्लख क्रण मंतर थे 1977 ठीमें ख्ली मंत्री ऐसका ऑन्सर क्रकल रहरा राजी की मांको सरप्रधमधा सभंएक प्रश्तूत किया इसका आंसर क्याytt यह तब 1955 के आसपस था यह चुल में 36 गड़ किसका हिसा था सेंट्रल प्रोसेसर ने इन बराप और 36 गड़ को प्रितक 36 गड़ मांगने के लिए बहु सारे निताओं ने ने बहु सार निताओं ने काफी आंदोलन किये बहु सारे सम्मेलन का गठन किया हर एक सिनारियो को एक एक करके अट 1905 से लेके वरतमान 1999 तक को आपको पढ़ना है क्योंकि एक नॉंबर 36 गड़ का गठन हो गया तो यहां से एक प्रस्ट मनता है यह उसका बेसिक प्रारूप है पूरा आपको देखना पड़ेगा इस वीडियो में अगर देखे तक काफी लंबा हो जाएगा तो आपको यह चीजों को ध्यान में पहकी और है कि अदेखना है आपको समराइज्स करके देखना है याद करना ही अचा इस प्रसन से आप जो सिखेंगे बता तो एगल रियासतों का भारसंग में जो बचाल नेक्स्ट प्रस्ट्स नहीं चात्राव सुभवेदार नीजित है लिग नहीं नíक्तार नमाता है चेशोगोविंदों तो देखों महिस पत्राव दिनिकर की समया अनले कस फोरिस्टर में विठल राओ दिनकर की समय ब्लंट आये थे 1795 में किशो गोविंदी की समय को न आये थे कोल ब्रूक कोल ब्रूक से तो यह जो ह्यात्रित इनको आपको देखना है और पूरा जितने भी सुबेदर है सपोपन नहीं 36 गड़ में त्याग मुर्ति की उपाधी किस ने दी तो यह किसे दी तो यह पंडित ठाकुर पहरे लाज सीको त्याग मुर्ति की उपाधी दिया गया राज का प्रथम महील असासी का वैसे तो भारत के परिपेक्षमें अगर रजय सुल्तान बोलू उसे पहले भी रहे होंगे लेकि रजय सुल्तान प्रमुक थे उसी प्रकार 36 गड़ की परिपेक्षमें अगर बात करो तो यह थे प्रफुल लुकमारी देवी काकती वन से संबंदित था इनका संबंद था सेंट अब जेरुसुलम के पाधी से कौन जाना जाता है तो यह रोधर प्रताब देता है इन्होंने जगदलपूर सहर की स्थापनगरी ना चौराहों का नागर खा जाता है नेक्स्ट प्रस्ण है होम रूल लिग योजना में रायपूर जी लेका प्रतिनिधित किया गया था तो यह किया गया था रायभादू ठकर जी के द्वारा रायभादू ठकर जी वर्ष 1924 में रवी संकर सुकल ने कोई से पत्रिका का विमोचन के थे काने कोब जी था उसे प्रकर बिलासपूर से उत्थान जबकि रायपूर से उतकर पत्रिका का संपादन हुआ तो आलोक को भी बता दीजेगा यह कमेंट सेक्शन बताईएगा लेकिन के द्वारे इसको को संचालन किया अचा मदप्रांत और वरात वरार के कॉंग्रेशी मंत्रि मंदल में कि किस सिंप्र मंत्र ने सिंप्षा-मंदिर यह न परसुत किया मने बताया जब बी जी घरे चिक हिए इन खरे यह Gentlemen, ग्या किम को सिंप कोम प्यी म कर जाते तब को वि को ध्यान में रखना पंडित रविशन को सुख है कि मद्य प्रांत इन बराक के गवर्णर के पत्पर न्यूक्त होने वाले यह थे पंडित स्वारी राग्मेंदर रां ऑप्शन एक नेक्स्ट प्रस्न देखते हैं किस ने गांधी मिमान सा नामा करंद की रश्न करी गांधी जी दो बर स्थित्यजगर आए थे एक बार नॉमबर उनिस सो बीस में आथे अब दिशंबर उनिस सबीस में थे 20 दिसंबर क एक बार आए थे नॉमबर नॉमबर उनिस सो तैटीस में तो इसी समय पंडित रवी राम दयाल तिवारी जी द्वारा गांधी मिमान सा की रश्न करी किस अधिवेशन के बाद कांग्रेस नरम दल और गरम दल में भाजित हो गई तो यह था सुरत अधिवेशन सन 1907 नेक्स्ट प्रसने देखते हैं कि सवर्स 1947 में कांग्रेस का गठन वा जिसके अध्यक्ष कौन थे तो यह थे राम प्रसाथ पोटाई जी राम प्रसाथ पोटाई जी नेक्स्ट प्रसने रायपूर में सविनय अवग्या अंधुलन को योजना बद्द तरीके से स्थापित करने का असरे कितने व्यक्तियों को जाता है तो पांचों पांड़ों के रूप में आप ध्यान में रखना तिसका आंसर होगा पांच अगला प्रस्ण है कब अरी मर्दन गीरी की नत्रत में गोंड आदिवासियों ने जंगल सत्यागरा करा ये था दिशंबर 1932 था क्या नई सितंबर 1932 अप्चन अबरे भारत छोड़ा अंदोलन के दौरान सास की संपत्ति को जलाने वाले प्रमुख जो नेता थे न कौन थे ये थे रगुनंदन सिंगरवाल जी कहां के थे दुर्ग के थे भारत छोड़ो आंदोरन के दौरा राइपूर में जो डाइनामाइट का अंड हुआ था चत्रिस गड़ के परिपेक्ष में अगर बात करो इसके जो नायक्त थे ना वो कौन थे नायक्त विलक नरायंग अगरवाल जी ऑप्चन नमर एक इसी की बहाब में दूसरा कोश्चन ह है कि रायपूर सडियंतर केस के जो पुलिस मुखवीर थे वो कौन थे एक रायपूर जो सडियंतर केस था वो उसके जो नायक्त रहे हैं वो परस रम सोनी रहे हैं जबकि मुखवीर करता सियू नंदा जी रहता है ऑप्चन अमबर टी को धान में रखना इसमें अगला प्र प्रोहियों को रायपूर में फासी दे दे गए। बात कुछ ऐसा था कि हनमान सिंग जो लसकर थर्ड बटालियन के कमंडर थे मतलब वहां के सेनपती थे जो भी थे जो भी पद में थे तो वी जो है सिडवेल की हद्या कर देते हैं जैसे सिडवेल की हद्या करते हैं तो प्राइपूर में सब के सामने क्या कर दिया जाता है सब के सामने क्या कर दिया जाता है तो कितने लोग थे 17 लोग थे ओके 17 की इतिहास को अगर अधोनी की इतिहास आप अच्छेश पढ़ेंगे न ती यह कुश्चन कांसर आप देपाएंगे पूर्व में रैपूर जी ले जीला कौनसिल को अंग्रेज ने 11 नॉमबर 19-30 को कितने वर्सों के लिए सघीद कर दिया तो यह जो है ना रैपूर कॉंसिल मतलब रायपूर जीलव परिशत तो इसको तीन वर्षों के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया था इसका उप्शन नमबर कंडिल नहर सत्यागरा कि भाई नहर के पानी को हमको थोड़ा दे दीजिये ताकि हम लोग अपना खेती अच्छे सकल लेकिन अंग्रेज तो अंग्रेज रहे कोई पानी नहर को दुरुपयोग करके पानी को लियो सबको जब्त कर लिया गया ताकि वह हर जाना दे और इस समय उन्होंने हर जाना रखा था किसानों के उपर लगबाग 4,033 तो जैसे इतना बड़ा रकम कैसे दे पान तो यह सारी चीजों को लेकि वह पंडिस सुन्दलाल सर्मा के पास गया तो यह कांदोलन प्रावम हो बह अब यह पंडिस सुन्दलाल सर्मा जी मिलने के कहा क कलकटा वलइस्यत्रम में बें तो बो मिलने के गांदी जी से प्रवास गौनदी जी कांदी जी का देखने मिलता है किनके द्वारा पंडित सुन्दलाल सर्मा के बारा तो ये घटना को आपको ध्यान में रखना वासे बहुत ज्यादा डिटेल है इसको ब्रिफली कोशिस क्यों समझाने का आगे बढ़ते हैं कि नेक्स्ट प्रसने क्या हिए कि जुलाई उनीस सो बीस में किसके नत्र तुमसे धमतरी तासिर में कंडेल dia नहार सत्तक प्रारूम बा तो बिसिकली नेत्यटा करता कर पुझे तो चोटे लहासरी वासत w तो छोटे लाज सी वास्ताओ पंडे सुंदाला सर्मा जी नराय राव मेघावले तो ये बहुं सारे नेताओं ने मिलके बहुं सारे राष्ट वादी नेताओं ने मिलके यह अंदुलन प्रारम करवाए था कंडेल क्राम में ठेक है 1922 में आगे बढ़ते हैं ठीक है इसका सेपरेट वीडियो भी लाएंगे क्लास के कोडिंग में रहेगा बताब पुरे डिटेल में रहेगा वर्स 1924 में गांधी जी द्वारा प्रारम किये गया व्यक्तिगत सत्यागरा को रायपूर में प्राधुर्भाव किस ने किया तो रायपूर की जो प्रसिद्ध नहीं था कौन थे पंडित रविश अंकर्शुक लोन ने के नाम में एक विश्व विद्या लाई भी है तो इनके द्वारा गांधी जी की जो व्यक्तिगत सत्यागरा था ना उसको प्रारम के रायपूर में अगला प्रस्ण है कि निम्न लिखित में से अधिक उत्तेजक और विदा विवादास समाचार पत्र कौन था जिस प्रकार हिंद केस्टरी था या बहुत सारे पत्रीका थे भारत लेवाल में चत्यस गड़ लेवाल में चत्यस गड़ मित्र था माधरास अप्रें तो ये ब्रिटिस आसन के विद्रों में हिंद केस्टरी में प्रकासित लेखा देश लेखो देश की दुरदसा बंगोले का रहश के कारण 1908 में गिरबतार कर जो जेल बेजे गया थे फो कौन थे यही वेक्तिते माधरास अप्रें इजी कोशन देखते गांधी जी 36 गड़ कब आय अच्के सेशन का लास्ट प्रस्ण है धंतरी तस्हिल के अंतरकत पढ़ने वाले जो सिहावनगरी के आदिवासियों ने जंगल सत्यागरा कर प्रार कब प्राराम किया करो किया था यह जो डेट बहुत क्लोज है 18 जनवरी 20 जनवरी 17 जनवरी लेकिन यह अलग अलग है तो आ जिलते हैं अगले बंड़त तक लिए जाहें